आप लोगों के एक question का जवाब देता हूँ, चिकनगुनिया वाइरस बीमारी हुई, वो ठीक हो गई लेकिन अब जोडों में दर्द रहता है, तो चिकनगुनिया बीमारी के बाद जो जोडों में दर्द रहता है, उसका इलाज कैसे करें, अब चिकनगुनिया का infection होता है, व जिसमें severe inflammatory response शरीर ने सो किया हो, तो उनमें ये देखा गया है, कि लगभग 20 से 25 बशन लोगों के joints में दर्द लंबे समय तक रह सकते हैं, महीन हो रह सकते हैं, साल हो रह सकते, तो उसको कैसे कम किया जाए, अब ये जो जोडों में दर्द होता है, उसके पीछे दो वज़ा रहती है, एक तो यह है कि जो वाइरस है, ये joints के अंदर ही cells होते है, उसके अंदर वहाँ पे इकठा हो जाता है, वहाँ पे वो अंदर rigid wire की रूप में रह जाता है, जिसके कारण ये inflammatory cells response वहाँ पे आता है, joints के अंदर और सोजन दर्द होता है, और दूसरा एक ये जो mechanism है कि जो वाइरस के against में antibody बनी रहती है, वाइरस को मानने के लिए वो जाके जो joints की surface रहती है, उस surface को attack करती है, उसके कारण ये जोडों में दर्द होता है, बाहराल जितने भी लोगों को होता है जोडों में दर्द, ज्यादा तर लोगों को ठीक हो जाता है, किसी में एक साल में ठीक हो सकता है किसी का, दो किसी के तीन साल में, इसमें करना ये रहता है, एक तो आपको जो सबसे important चीज है, कि हलकी exercise, exercise का बड़ा important रोल है, जिसे चलना फिरना रहता है, कुछ लोगों को सकता है कि initially में चलने फिरने में तकलीफ हो, तो हलकी एक तो आपको exercise करते रहना है, ताकि joints की जो movement है, वो बनी रहे, इसके लावा सूजन के लिए दवा आती है, anti-inflammatory दवा आती है, कई तरह की आती है, वो आप जाके डाक्टर से prescribe करा सकते हैं, ऐसे लोग जिनको ज़्यादा जोड़ों में दर्द या सूजन रहती है, उनके लिए इस्टराइड आती है, कम दोज में लोग डोज इस्टराइड दी जा सकते है, लेकिन ये डाक्टर की निगरानी में होना चाहिए, और ऐसी बैक्तियों के लिए कुछ दूसरी दवाई हैं, जैसे कि हाइट्रो क्लोरोकीन है, हाइट्रो क्लोरोकीन एक ऐसी दवाई है, जो की effective होती इस तरह की मरीजो में, और ये सेम दवाई है, जो rheumatoid arthritis के patient में भी लिखी जाती है, इसके लाबा, rheumatoid arthritis के patient में जो दवाई लिखी जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं, disease-modifying anti-rhumatic drugs, वो भी कुछ cases में try करे जाती है, तो बारहाल जोडो में अगर दर्द है, तो आप डाक्टर सी मिलो, ज़ सारे लोगों को यह सारी दवाई दिया जाए कुछ लोगों का exercise करने से और cold या heart जो compress होता है सिकाई करने से basically उससे आरा मिल सकता है आपको अच्छा खाना-खाना है मतलब balance खाना-खाना है जिसमें ज्यादा antioxidant हो, nutrition हो, मिंदल सो, बिटामिन सो, ओमेगा-3 fatty acid हो, अपने वजन को थोड़ा सा नियंत्रीत करके रखे ताकि joints पर ज्यादा भार ना पड़े अगर घुटने की और नीचे ankle joint प्रभावित है और यह काफी तरह की दवाईया हैं जिससे आपको धीरे-धीरे यह improvement हो जाएगा, maximum लोगों म में सुधार हो जाता है, और जैसा कि मैंने बताए कि जितने लोगों को चीकन गुनिया होता है उसमें 20-25% को यह समिश्या आती है, जो joints होती बिसिकली ज्यादा तर cases में एक तो यह wrist joint है, इसके अलाबा इदर elbow joints से घुटने में हो सकती है, तो यह जो peripheral joints रहती है, इसमें ज् उसके पीछे की वज़ा मैंने बताईगी वो virus के असर की कारण है, जो virus का anti-inflammatory असर है, तो अगर आपको फी यह लच्छन आये हैं, तो एक बार आप अपने डाक्टर के पास जाएं, उनसे सला ले लें, दवाईयां काफी तरह की उपलब्द हैं, और दूसरे भी तरीके जो तो मैंने बताएं हैं, उसको आप ट्राई करोगे, तो धीरे धीरे ये जो दर्द की समयस्या है, arthritis के, arthritis की समयस्या है, ये धीरे धीरे ठीक हो जाएगी है, तो अगर किसी को चिगन गुनिया बुखार के बाद जोडों में दर्द रहता है, तो इस तरीके की आप चीजें ट् का बड़ा important role होता है, उस पर जरूर ध्यान दे कि आपकी vitamin D की सरीर में कमी न हो, calcium सरीर में हो, आप protein आपको उचित मात्रा में मिले, तो धीरे धीरे ये improvement हो जाएगा, thank you